हेलो नमस्ते। आज का टॉपिक है बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, बंद नाक, इन सब समस्याओं से बच्चे परेशान हैं तो इन सब परेशानियों को ठीक करने के लिए बेस्ट सिरप के बारे में बताएंगे। इस सिरप का नाम है Benadryl syrup. इस सिरप के कॉम्बिनेशन के बारे में बात करेंगे। इस सिरप का यूज़ डॉक्टर किस किस बीमारी को ठीक करने के लिए इस सिरप का यूज़ करते हैं इसके बारे में जानेंगे। इस सिरप के डोज के बारे में जानेंगे और Benadryl syrup के Side Effect के बारे में जानेंगे। आपने पहली बार चैनल विजिट किया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Benadryl syrup के कॉम्बिनेशन या ड्रग कंटेंट के बारे में जानते हैं। फर्स्ट है डाइफेनहाइड्रामीन चौदह point zero eight M G पर फाइव एम एल में प्रेजेंट रहता है। Second ammonium chloride one thirty eight M G पर फाइव एम एल में प्रेजेंट रहता है। Third sodium citrate fifty seven zero point three M G पर फाइव एम एल में प्रेजेंट रहता है। ये सब ड्रग प्रेजेंट रहता है Benadryl syrup में। इन्हीं सब कंटेंट के कारण ही आपके हेल्थ को ठीक करने में इन्हीं सब ड्रग का यूज़ किया जाता है। Benadryl syrup के यूज़ एंड डोज के बारे में जानते हैं, या ये भी हम बोल सकते हैं कि Benadryl syrup का यूज़ डॉक्टर किस किस डिसीज को ट्रीट करने में इस सिरप का यूज़ करते हैं इसके बारे में जानते हैं। बहुत अधिक सर्दी हो या बहुत अधिक खांसी आ रही हो जब भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है, या गले में बहुत ज़्यादा कफ हो जब भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है, या बहुत अधिक जुकाम आ रही हो जब भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है, या बंद नाक हो यानी कि नाक में बहुत अधिक सर्दी हो रही हो या नाक से श्वास लेने में बहुत अधिक परेशानी हो रही है जब भी इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं, या एलर्जिक इन्फेक्शन हो जब भी इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं, या बहुत अधिक आपको छींक आ रही है बच्चों को जब भी सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ये Benadryl syrup के कॉमन यूज़ हैं। Benadryl syrup के डोज के बारे में जानते हैं। इस सिरप के डोज को एज, सेक्स, बॉडी वेट और डिसीज़ के हिसाब से इस मेडिसिन के डोज को डिसाइड किया जाता है, पर हम इस वीडियो में जनरल डोज के बारे में बात करेंगे। इस सिरप का यूज़ चार साल के ऊपर के ही बच्चों को इस सिरप का यूज़ करना चाहिए। इस सिरप का यूज़ बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, एडल्ट पर्सन भी यूज़ कर सकते हैं और बुजुर्ग व्यक्ति भी इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। हम इन तीनों के डोज के बारे में जानते हैं। चार से पाँच साल के बच्चे इस सिरप का यूज़ सुबह शाम तीन तीन एम एल यूज़ कर सकते हैं और छः से बारह साल के बच्चे सुबह शाम पाँच पाँच एम एल यूज़ कर सकते हैं और बारह से अठारह साल के बच्चे सात एम एल यूज़ कर सकते हैं सुबह शाम और एडल्ट पर्सन सात से आठ एम एल यूज़ कर सकते हैं। बहुत अधिक सर्दी खांसी हो जब जब आपकी सर्दी खांसी बंद हो जाए उसी टाइम इस सिरप को बंद कर देना चाहिए। Benadryl syrup के Side Effect के बारे में जानते हैं। जैसे कि हर मेडिसिन का एक्सपायरी डेट होता है उसी प्रकार से हर मेडिसिन के Side Effect होते हैं। हम Benadryl syrup के Side Effect के बारे में जानते हैं। Common side effect, stomach pain या पेट दर्द हो सकता है इस सिरप को पीने से, या डिजीनेस भी महसूस हो सकता है, या वीकनेस भी महसूस हो सकता है, या नींद बहुत आ सकती है इस सिरप को पीने से, या एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकता है जैसे कि हाथ पैरों में रेडनेस आ जाना या रेडनेस डार्क लाइन हो जाना या सर दर्द देना या सिर भारी भारी लगना, ये कॉमन Side Effect है Benadryl syrup से। ये संपूर्ण जानकारी है Benadryl syrup के। ये वीडियो नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Wish for the good health. Thank you my friend.